स्वर्णमुखी नदी के धूप से सराबोर तट पर प्राचीन शहर स्वर्णपुर आशंका से कांप रहा था। चालाक गवर्नर वेवर्ली के नेतृत्व में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जहाज खाड़ी में लंगर डाले हुए थे, उनकी तोपें और बंदूकें तैयार थीं। बहादुर और महान राजकुमार विक्रमादित्य के नेतृत्व में हिंदू दृढ़ थे, उनकी पगड़ियां और धोतियां समुद्री हवा में लहरा रही थीं। जैसे ही ब्रिटिश सैनिक पवित्र धरती पर अपने जूतों से रौंदते हुए उतरे, हिंदू अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए तैयार हो गए, उनके दिल प्रतिरोध की आग से जल रहे थे। राजकुमार विक्रमादित्य के नेतृत्व में हिंदू अपने प्राचीन धर्मग्रंथों की शक्ति की तलाश में अपने पवित्र मंदिरों में चले गए। उन्होंने मंत्रों का जाप किया, अनुष्ठान किए और वेदों के रहस्यों को उजागर किया। देवताओं ने उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर उन्हें उन्नत हथियारों का ज्ञान प्रदान किया। धर्म ग्रंथों की शक्ति से हिंदुओं ने भविष्य के हथियार तैयार किए, लेजर धनुष, प्लाज्मा तलवारें और शुद्ध ऊर्जा की ढालें। अब उनकी सेनाएं इन विज्ञान फाई हथियारों से लैस होकर ब्रिटिश उपनिवेशवादियों की ओर बढ़ीं। युद्ध जारी रहा। हिंदुओं की प्राचीन बुद्धि ब्रिटिश साम्राज्य की आधुनिक शक्ति से टकरा रही थी। हिंदुओं के उन्नत हथियारों से चकित ब्रिटिश सैनिक लड़खड़ा गए और गिर गए। गवर्नर वेवर्ली को अपनी हार का एहसास हुआ और वे अपने जहाजों पर वापस चले गए, लेकिन राजकुमार विक्रमादित्य की सेना ने उपनिवेशवादियों को स्वर्णपुर से बाहर निकालने के लिए दृढ़ संकल्प के साथ उनका पीछा किया। अंत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सेनाएं पराजित हुईं, उनके जहाज डूब गए और उनके हथियार जब्त कर लिए गए। विजयी हुए हिंदुओं ने अपनी विजय का जश्न मनाया। उनके प्राचीन धर्मग्रंथों को उनकी शक्ति का स्रोत माना गया। राजकुमार विक्रमादित्य को नायक के रूप में सम्मानित किया गया। उन्होंने स्वर्णपुर को औपनिवेशिक शासन से मुक्त एक संप्रभु राष्ट्र घोषित किया। हिंदुओं की जीत की खबर जंगल की आग की तरह फैल गई, जिसने अन्य भारतीय राज्यों को औपनिवेशिक शासन का विरोध करने के लिए प्रेरित किया। ब्रिटिश साम्राज्य, जिसकी भारत पर पकड़ ढीली पड़ गई, टूटने लगा। हिंदुओं को अपनी विरासत पर गर्व था। उन्होंने अपने धर्मग्रंथों की शक्ति का उपयोग करना जारी रखा, अपनी तकनीक को आगे बढ़ाया और शांति और समृद्धि के एक नए युग का निर्माण किया।